हेलो स्टूडेंट्स, EmpiricalInstitute के इस सिंप्लीफिकेशन टेस्ट सीरीज में यह है टेस्ट नंबर 33 के पार्ट 2 का एक्सप्लेनेशन। यदि अभी तक आपने यह टेस्ट नहीं दिया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पे क्लिक करके सबसे पहले टेस्ट दे दीजिए। चलिए पार्ट 2 के पहले क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते हैं। पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, चार क्रमांगत विषम संख्याओं का औसत 40 है तो सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन के लिए आप देखते से ही आंसर लगा सकते हैं, बस एक लॉजिक समझना पड़ेगा। यहाँ पर आपको दिया गया है कि औसत 40 है। औसत का मतलब क्या होता है सबसे पहले समझ लीजिए। औसत का मतलब होता है कि किसी भी संख्या जो श्रृंखला के रूप में दी गई है उसके मध्य के अंक को हम औसत कहते हैं। यहाँ पर कहा गया है चार क्रमांगत विषम संख्याएं हैं और इसका औसत 40 है, इसका मतलब 40 मध्य की संख्या है। और यदि विषम संख्याएं क्रमांगत हैं तो इसका मतलब मध्य के इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ संख्याएं होंगी। अब चार संख्याएं हैं तो मध्य के दो इस तरफ और दो इस तरफ होंगी, तो इधर होगी 41 और 43 और इधर होंगी उनचालीस और सैंतीस, यानी इसमें सबसे बड़ी जो संख्या होगी वो 43 होगी, यानी ऑप्शन बी। तो इस प्रकार से आप औसत का यदि सही मतलब समझते हैं तो इस प्रकार के क्वेश्चनों का आप आंसर दे पाएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न करते हैं। अब देखिए अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि एक समांतर श्रेणी के पहले 12 पदों का योग क्या है। 12 पदों का हमें योग पूछा है। यदि हमें पहला पद 3 कहा गया है कि पहला पद 3 है और अंतिम पद 47 है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन को हमें कैसे करना है। जब हमें समांतर श्रेणी में योग पूछा जाता है और हमें पहला पद और अंतिम पद दिया जाता है तो सीधे कॉन्सेप्ट होता है कि एस एन यानी सम होगा एंथ टर्म्स का, वो होगा एन अपॉन में टू ब्रैकेट में प्रथम पद धन अंतिम पद, यानी कि प्रथम पद को अंतिम पद से जोड़ दीजिए और एन अपॉन टू से गुणा कर दीजिए। तो यहाँ पर एन क्या है, कुल मिलाकर के 12 पदों की संख्या, तो यहाँ पर एन की जगह 12 आ जाएगा बटा में 2, ए का मतलब प्रथम पद, यहाँ पर ए के स्थान पर हम 3 रख देंगे और अंतिम पद जो दिया है वो 47 है, यहाँ पर 47 रख देंगे। इस प्रकार से 12 बटा में 2 ये हो जाएगा 47 और 3 50। इस प्रकार से इसे आप कैंसिल कर दीजिए 2 से 6 बार, यहाँ पर छः पंजे तीस, यानी कि टोटल 300 इसका सही आंसर होगा, जो कि ऑप्शन सी पे दिया गया है। मैं उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है 6345 तथा 2160 का महत्तम समापवर्तक क्या होगा। अब देखिए पिछले वीडियो में मैं एलसीएम पर क्वेश्चन बता चुका हूं और ये वाला जो क्वेश्चन है ये एचसीएफ पर है। अब देखिए यहाँ एचसीएफ कैसे निकालेंगे हम इन दी हुई संख्याओं का। पिछली बार भी मैंने बताया था कि आपको अभाज्य गुणनखंडों में इसे बांटना है। तो सबसे पहले 6345 को मैं अभाज्य गुणनखंडों में बांट देता हूँ। सबसे पहले मैं पाँच से विभाजित कर देता हूँ। पाँच एकम पाँच बच गया एक, पाँच दूनी दस बच गया तीन, पाँच छः तीस बच गया चार और पाँच नाम पैंतालीस। इस प्रकार से फिर आप इसको तीन से डिवाइड कर दीजिए, तीन चौक बारह, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ। फिर आप इसको तीन से विभाजित कर दीजिए, तीन एकम तीन, तीन चौक बारह और तीन एकम तीन। इस प्रकार से फिर आप इसको तीन से विभाजित कर दीजिए, तीन चौक बारह बच गया दो, तीन सातु इक्कीस। अब सैंतालीस एक अभाज्य संख्या है, इसका मतलब ये सैंतालीस से पूरी तरीके से विभाजित हो जाएगा। अब देखिए अभाज्य गुणनखंड जो आए हैं वो हैं पाँच गुणा में तीन गुणा में तीन गुणा में तीन गुणा में सैंतालीस। इसका मतलब इसे और व्यवस्थित तरीके से हम पाँच गुणा में तीन की घात तीन गुणा में सैंतालीस लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपने 6345 का अभाज्य गुणनखंड प्राप्त कर लिया। अब ये अगली संख्या है इकसठ इक्कीस सौ साठ यानी दो हजार यानी दो हजार एक सौ साठ। अब देखिए यहाँ पर ये जो दो हजार एक सौ साठ है इसको तो आप बड़े आसानी से तोड़ सकते हैं 216 और 10 में। अब 10 जो है उसको आप पाँच गुणा में दो में तोड़ दीजिए और 216 जो होता है वह छः का जो है वो एक प्रकार से घन होता है। इस प्रकार से छः के घन को फिर आप तोड़ दीजिए तो यहाँ पर छः का घन जो है वो दो गुणा में तीन, दो गुणा में तीन और फिर अगला छः दो गुणा में तीन से टूटेगा। अब देखिए यहाँ पर ये अभाज्य गुणनखंड आ गए, इसमें पाँच जो है वो कितनी बार आया है, एक बार। यहाँ पर दो, एक, दो, तीन और चार बार आया है तो दो की घात हो जाएगी चार, और तीन, एक, दो और तीन बार आया है गुणा कर देंगे तीन की घात तीन से। अब देखिए ये इक्कीस सौ साठ के अभाज्य गुणनखंड मिल गए और ये हमें 6345 के अभाज्य गुणनखंड मिल गए। अब आपको क्या करना है, आपको दोनों ही संख्याओं में से एच सी एफ निकालना है। एच सी एफ में सी का मतलब होता है कॉमन, यहाँ पर आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है। देखिए मैं आपको जो बता रहा हूँ एच सी एफ निकालने के लिए उसे ध्यान में रखिए। पहली बात तो आप कॉमन अंक देखिए, कॉमन संख्या क्या है, पाँच यहाँ पर भी है और पाँच यहाँ पर भी है, दोनों की घात एक है, आप पाँच ले लीजिए। आगे तीन है, तीन की घात यहाँ पे तीन है, यहाँ पर तीन की घात तीन है, आप यहाँ पर तीन की घात तीन ले लीजिए। गुणा करेंगे यहाँ पर सैंतालीस, यहाँ पर एक बार है, यहाँ पर एक भी बार नहीं है, और यहाँ पर दो की घात चार जो है वो यहाँ पर नहीं है। इसका मतलब ये दोनों संख्याएं जो होंगी ये कॉमन नहीं है, मतलब इन दोनों को हम नहीं लेंगे। अब बच गई संख्याएं ये, तो इस प्रकार से पाँच गुणा में तीन की घात तीन होती है सत्ताईस। इस प्रकार से सत्ताईस को पाँच के साथ में आप गुणा कर दीजिए तो पाँच सत्तू पैंतीस की पाँच हासिल का तीन, पाँच दूनी दस, दस और तीन तेरह। इसका मतलब इसका सही आंसर हो जाएगा एक सौ पैंतीस, जो कि ऑप्शन डी पर दिया गया है। तो मैं आपको फिर से बता दूं, यहाँ पर एच सी एफ निकालते वक्त आपको कॉमन संख्याएं लेनी है, साथ ही साथ जिस संख्या की घात कम होगी वही आपको लेना है। तो इस प्रकार से पाँच और तीन की घात तीन यहाँ पर कॉमन है, इस प्रकार से हमने इनको गुणा करा, गुणा करने पर जो संख्या आई वही इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है, चार अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या क्या होगी जो तिरानवे यानी 93 से पूर्णतः विभाजित होगी। अब देखिए, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या सबसे पहले तो आप जानते हैं कि 9999 होती है। इस संख्या को आप सीधे तौर पे 93 से पहले तो विभाजित कर दीजिए। तो 93 से विभाजित करने पर एक बार तो ये पूरा पूरा विभाजित हो जाएगी। इस प्रकार से यहाँ पर शून्य आ जाएगा, यहाँ पर छः आ जाएगा। इस प्रकार से 93 छः कम होता है, यहाँ पर ये 9 और ये 99 ये पूरा का पूरा ले लेंगे, यहाँ शून्य हो जाएगा, यहाँ पर ये 99 आपने पूरा का पूरा ले लिया। अब इस 93 में आप कुछ ऐसी संख्या से गुणा कर दीजिए कि यहाँ पर आप 699 लेकर के आ जाएं। अब इस प्रकार से यदि मैं 93 के साथ में 7 का गुणा करता हूँ तो यहाँ पर सात या इक्कीस की एक हासिल का दो और नामी साथी तिरसठ और दो पैंसठ, यानी कि छः सौ इक्यावन आ जाएगा। तो इस छः सौ इक्यावन को आप यहाँ पर लिख दीजिए, घटा दीजिए। नौ में से एक गया तो आठ बच गया, नौ में से पाँच गया तो चार बच गया और ये कैंसिल हो गया। इस प्रकार से आपने ये सात बार विभाजित कर दिया। अब ध्यान से समझिए, ये जो शेषफल आया है यही शेषफल हमें आंसर दिलवाएगा, यानी कि इस 48 संख्या को इस 9999 से घटा दिया जाए तो यही वो अतिरिक्त संख्या है जो कि यदि नहीं मिलती तो ये संख्या यानी कि यह संख्या जो हमें प्राप्त होगी वो 107 बार पूरी विभाजित हो जाएगी। इसका मतलब 9999 में से आप 48 को घटा दीजिए, 9 में से 8 गई तो 1 बच गई, 9 में से 4 गई तो 5 बच गई और यहाँ पर निन्यानवे वैसा का वैसा, यानी 9951 इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अंतिम प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है 9951 गुणा 10009 का मान क्या होगा। अब देखिए ये बहुत बड़ी संख्या है, यदि बेसिक तरीके से आप करने जाएंगे तो आप मुश्किल से आंसर आएगा। अब देखिए इस क्वेश्चन को हमें कैसे करना है। यहाँ पर 9991 लिखा है और ये लिखा हुआ है 10009। देखिए यह संख्या जो है वो 10,000 से 9 कम है और ये संख्या 10,000 से 9 ज़्यादा है। तो इस प्रश्न को हम ऐसे लिख सकते हैं कि 10,000 में से यदि मैं 9 घटा दूंगा तो 9,991 आ जाएगा और यदि मैं 10,000 में 9 जोड़ दूंगा तो यहाँ पर 10,009 आ जाएगा। इस प्रकार से ये फार्मूला हो गया ए माइनस बी और ए प्लस बी का, जिसका मान होता है ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। यहाँ पर ए आपने 10,000 को माना है तो यहाँ पर 10,000 रख दीजिए और उसकी घात 2 कर दीजिए, माइनस में 9 का वर्ग कर दीजिए। इस प्रकार से इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पर ध्यान से समझिए, 10 की घात, यहाँ 10,000 की घात 2 है, यानी सभी शून्य जो हो जाएंगे वो रिपीट हो जाएंगे। 1 2 3 4, यहाँ पर 4 का मतलब 8 शून्य लगा दीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8, एक ये दो दो के हमने यहाँ पर जोड़े बना लिए। माइनस में यहाँ पर इक्यासी आप कर दीजिए। तो इस संख्या में से जब आप इक्यासी को माइनस करेंगे तो अब इसमें से हम इसमें से संख्या को घटा देते हैं। तो यहाँ पर इस संख्या में से इक्यासी को हम यहीं के यहीं घटा देते हैं, तो दस में से दस में से एक जाएगी तो नौ बच जाएगी, यहाँ पर नौ में से आठ जाएगी तो एक बच जाएगी। अब देख लीजिए कि किस ऑप्शन के पीछे उन्नीस आ रहा है, बस वही सही आंसर होगा। यहाँ पर एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन डी, जो जिसमें कि 19 लास्ट में आ रहा है। आपको पूरा करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसमें से एक ही आंसर सही होगा। इस प्रकार से सही आंसर ऑप्शन डी होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे कि कैसे करने हैं। यदि आपको लगता है कि सिंप्लीफिकेशन की ये टेस्ट सीरीज वैल्यूएबल है तो कमेंट बॉक्स में अपने एक्सपीरियंसेस को जरूर लिखिए। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.